स्वागत है भाई लोग एक नए व्लॉग में, एक बहुत ही हट करके व्लॉग में, ठीक है। आज हम लोग जो है फुल एक टूर में जाने वाले, ट्रिप में जाने वाले हैं भाई digha का। जो भी हम लोग के टीम थे, जितने भी हम लोग के दोस्त अहबाब थे, सभी लोग जो है वो आज जाने वाले थे हम लोग एक छोटे से ट्रिप में। 2024 का Season माशाअल्लाह अच्छा रहा, बहुत अच्छा गुजरा। और उसके बाद जो है एक रिलैक्सिंग जो है भाई ट्रिप होना चाहिए, ठीक है। तो सभी LABOURS के साथ ग्वालवाड़ी का और टीम बना करके छोटा मोटा जो भी फ्रेंड्स थे उन लोगों के साथ हम लोग एक digha के ट्रिप में गए। आज उसी का व्लॉग होने वाला है और आप लोगों को भाई डिफरेंट काइंड्स ऑफ व्लॉग जो है वो अब देखने को मिलेंगे। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। 2024 Season जो है माशाअल्लाह बहुत अच्छा रहा। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, जो भी आप लोगों ने सपोर्ट दिखाया वो बहुत ही बहुत ही बड़ी बात है मेरे लिए। तो चलो आज हम लोग दिखाते हैं आप लोगों को फुल व्लॉग, हम लोगों ने क्या क्या किया digha में, क्या क्या कैसे कैसे हुआ। चलिए तो यहाँ पर भाई हम लोग निकल चुके थे ट्रैवलर बुक करके। काफ़ी सारे लोग थे, टोटल 30 से 35 लोग थे इस गाड़ी में। यहाँ से हम लोग अभी निकल चुके हैं। इस गाड़ी में टोटल फ्रेंड्स LABOURS भी थे ग्वालवाड़ी के और बहुत सारे दोस्त भी थे जो भी MAAZ CATTLE FARM के LABOURS थे और बाकी एक दो लेबर बाहर के भी थे। और सभी TEAM MEMBERS, हम अज़हर भाई, सभी लोग, सिद्दीक, एवरीवन, हम लोग निकल गए थे। और पूरे बस में भाई बहुत इंजॉयमेंट हो रहा था क्योंकि भाई रिलैक्सिंग मूड में था सब कोई। Season ख़त्म हो गया था और सभी लोग अपने अपने जो है वो एंजॉय कर रहे थे। तो हम लोगों ने एक छोटा सा प्लान बनाया कि एक दिन के लिए हम लोग एक छोटा सा ट्रिप में जाते हैं। ये देखिए भाई, इसको क्या बोला जाए, पूरा एकदम शर्ट वगैरह खोल करके फुल ग्वालवाड़ी स्टाइल में डांस हो रहा था और इंजॉयमेंट भाई लोग बना हुआ था, बहुत ही मज़ा आ रहा था। और Season के बाद भाई छोटा मोटा ट्रिप जो है वो होना चाहिए। तो सीन ऐसा था भाई, पूरा पगला डांस हो रहा था। ये देखिए पूरा लेबर लोग जो है फुल एकदम इंजॉयमेंट कर रहा था। ये है चिंटू भाई, बहुत ज़बरदस्त इंसान है, इसके बारे में आगे बात करेंगे। और पूरा गाड़ी में ही पूरा फुल था ए टू जेड, ठीक है, हम लोग इंजॉय कर रहे थे। तो भाई यहाँ हम लोग एक छोटे से ब्रेक में रुके थे, शेर पंजाब, और ये जो है एक छोटा सा ब्रेक था हम लोगों का। और हम लोग बहुत ज़्यादा जो है वो थके हुए थे क्योंकि रात में हम लोग 10 बजे निकले थे। और ये देखिए दो जिगरी दोस्त झूला झूलते हुए, ठीक है। और यहाँ पर सब LABOURS जो है चाय वगैरह पी रहा है राइट साइड में। हम लोग अभी रुके हैं शेरे बंगाल और यहाँ सभी हमारे TEAM MEMBERS, शाद भाई, अजहर भाई, और हम लोग अभी रुके हैं एक डेस्टिनेशन में, शेरे बंगाल होटल। ड्रिंक्स वगैरह, स्नैक्स वगैरह। अभी के बज रहे हैं कुछ अढ़ाई और हाँ हम लोग अभी फ़िलहाल ब्रेक के लिए रुके हैं।
मुलाकात कीजिए ये हमारे चिंटू भाई से।
हाँ।
ये, ये जो है और एक भाई है जो मिंटू, जो वो नहीं आया है, ये हमारे चिंटू भाई जो, जो सब, सबसे, सबसे अलग चीज है ये, सबसे अलग चीज है।
हाँ। हाँ। है ना? हाँ।
मतलब
एक तो स्माइल दे दीजिए।
एक, एक,
एक स्माइल, एक स्माइल। अच्छा। तो चाय वगैरह लेकर के हम लोग पूरा का पूरा फ्रेश हो गए थे, क्योंकि हम लोग जो है रात में निकले थे, कुछ अढ़ाई बज रहा था और यहाँ पर अचानक से बारिश जो है भाई बहुत स्पीड में जो है वो शुरू हो गई, ठीक है। और थर्सडे का जो है वो रात था, साढ़े तीन बज रहा था और हम लोग जो है इंतज़ार कर रहे थे कि बारिश रुके और हम लोग जो है वापस से अपना जो है digha टूर का जो ट्रिप है वो कंटिन्यू कर सके, ठीक है। ये बारिश के दौरान का एक व्यू है जब हम लोग गाड़ी में भाई भीग भीग करके जल्दी से आकर के बैठे और अपने रास्ते के ओर निकल गए। बट रास्ते में भाई बहुत ज़ोर की बारिश आ रही थी, तो हम लोग जो है भाई वो फुल इंजॉय कर रहे थे रेनी वेदर और जा रहे थे अपना टूर में। तो एक अच्छा लगता है फ्रेंड्स जब एक साथ मिल करके अगर कोई एक ट्रिप प्लान हो और फुल एक टेंशन फ्री हो जाता है इंसान। वैसे ये कुछ हट करके व्लॉग है, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा अपना, ओके। क्योंकि ऐसे तो भाई फार्म्स के वीडियोस तो आते ही रहते हैं, एक कुछ हट के भी व्लॉग होना चाहिए, तब भाई जा कर के एक फील अलग आता है कभी कदर, ठीक है। तो वैसे इंशाल्लाह व्लॉग्स आएंगे, कुछ हट करके भी व्लॉग्स आएंगे, फार्म्स के भी व्लॉग्स आएंगे, स्टड फार्म्स के भी व्लॉग्स आएंगे, अलग अलग चीज़ हम लोग कवरेज करेंगे इंशाल्लाह। और ये टोल प्लाजा है जहाँ पर हम लोग अभी इसको क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग रास्ता को भाई इंजॉय करते रहिए। हम लोग पूरे गाड़ी में बैठे हुए थे और साढ़े चार पाँच बज रहा था और हम लोग पहुंचने ही वाले थे बस digha, ठीक है। तो बारिश कुछ देर हुई, उसके बाद रुक गई। तो काफ़ी देर इंजॉयमेंट के बाद बस में भाई डांस वगैरह करने के बाद हम लोग पहुंच गए थे digha, ठीक है। ये गाड़ी था हम लोगों का सुल्तान ट्रेवल्स का और ये हम लोग पहुंच गए हैं अभी फ़िलहाल न्यू digha, ठीक है। अभी के बज रहे थे टोटल साढ़े पाँच और हम लोग यहाँ से निकलने वाले थे बीच की ओर, ठीक है। तो ये था हम लोगों का कुछ होटल का व्यू, सी रिजॉर्ट के पास सब होटल्स थे और इसका चेक इन टाइम था कुछ नौ बजे का और हम लोग पहुँच गए थे साढ़े पाँच ही बजे, ठीक है। देखो आस्ते आस्ते जो भाई उजाला होने लगा था और हम लोगों का भाई पहुंचना चाहिए था वैसे तो हम लोगों को साढ़े आठ, आठ बजे तक, बट हम लोग पहुंच गए साढ़े पाँच ही बजे, क्योंकि भाई रास्ता काफ़ी साफ़ था, इजी हाईवे था। और उसके बाद हम लोगों ने प्लान किया कि भाई चलो बीच चलते हैं, एक दो घंटा वहीं पर हम लोग स्पेंड कर लेंगे, उसके बाद होटल भाई हम लोग जाएंगे नाश्ता करने, ठीक है। तो ये हम लोग अभी फ़िलहाल सी बीच के तरफ जा रहे हैं। ये देखिए आप लोग, काफ़ी अच्छा एक व्यू है। साढ़े छः बज रहा था तब हम इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे थे और उस टाइम जो था भाई क्लाउडी वेदर था, ठीक है, मतलब सन वगैरह नहीं निकला था, तो इसीलिए उजाला उतना ज़्यादा नहीं हुआ, नहीं तो इस टाइम तक भाई पूरा सनराइज़ हो जाता है। ये देखें आप लोग, पूरा एक अच्छा वेदर था और हम लोग आ चुके थे यहाँ पर। वैसे पानी भी हुआ था इसलिए क्लाउडी था।
तो भाई कुछ देर भाई सी बीच में गुजारने के बाद हम लोग वापस अपने होटल में आ गए क्योंकि एक दो घंटा भाई बहुत जल्दी ही बीत गया था। तो हम लोगों का भाई होटल आने का वक्त आ गया था, साढ़े आठ बज रहा था, सभी लोग थक गए थे क्योंकि सभी को एक दो घंटा का रेस्ट चाहिए था। बट एक चीज़ है, हम लोगों का होटल का भाई व्यू बहुत अच्छा था, वो मैं आपको आने वाले क्लिप्स में दिखाऊंगा। फिलहाल हम लोग अभी यहाँ पर चेकिंग कर रहे थे अपना अपना। चेकिंग करने के बाद भाई लोग नाश्ता का भाई आप लोग एक बार मेन्यू देखिए, ठीक है। ब्रेड, जैम, बटर, पूरी सब्जी, हर कुछ भाई अवेलेबल था और बहुत ही अच्छा लग रहा था क्योंकि भाई इतने देर हम लोग बस में थे, टोटल पाँच छः घंटा थे। उसके बाद हम लोग जो भाई नाश्ता मिला हम लोगों को, सभी कोई भाई आराम से ब्रेकफास्ट किया अपना कॉर्नफ्लेक्स। और एक चीज़ बेनिफिट होता है फ्रेंड्स ट्रिप में आने का कि भाई माइंड फ्रेश हो जाता है, ठीक है। जितने भी आप लोग एक दिन के लिए भले क्यों ना जाए, बट भाई एक माइंड फ्रेश ज़रूर हो जाता है, ठीक है। तो ये कुछ मेन्यू था, आप लोग देख लें, ठीक है। पोहा वगैरह, वैसे भी पोहा कोई खाता है नहीं, सभी कोई नॉर्मल ब्रेकफास्ट कर रहा था अपना ब्रेड जैम, ओके, या फिर पूरी सब्ज़ी हो गया, पोहा का कोई हाथ लगा रहा नहीं था। ये टोटल कुछ व्यू है होटल का। इस होटल का नाम था जीसी इंटरनेशनल। फिर हम लोग भाई ब्रेकफास्ट करके आ गए अपने रूम में, और रूम से भाई आप लोग व्यू देखें कितना ज़बरदस्त व्यू है, ठीक है। एक तो भाई क्लाउडी वेदर था, बहुत अच्छा लग रहा था, धूप ज़्यादा नहीं थी, और भाई एक व्यू जो मिल रहा था हम लोगों को बैल्कोनी से वो तो भाई ज़बरदस्त था, ठीक है। मतलब टॉप नॉच रूम था, व्यू बहुत अच्छा था। नाश्ता करके हम लोगों ने रेस्ट लिया, फिर निकल गए स्विमिंग पूल के लिए। स्विमिंग पूल में भाई हम लोग आ गए। आने के बाद जो यहाँ पर मज़ा हुआ वो तो भाई बहुत ही नेक्स्ट लेवल था। सब कोई जंप ले रहा था, सभी कोई इंजॉय कर रहा था। भाई पूल में तो भाई ज़बरदस्त मज़ा आया। उसका रीज़न ये है क्योंकि पूल में हम लोग एक गेम खेल रहे थे, ठीक है, बॉल का, और बहुत ज़बरदस्त मज़ा आया। दो टीम हम लोगों ने बनाया, दो टीम बना करके हम लोगों ने एक बहुत ही ज़बरदस्त गेम खेला। वो अलग बात है हम लोग हार गए, ठीक है, लेकिन मज़ा भाई बहुत ज़बरदस्त आया। एक फ्रेंड्स के साथ एक छोटा सा ट्रिप में जाने का जो बेनिफिट होता है वो बहुत अच्छा रखता है। देखिए सभी कोई गेम खेल रहा था, और यहाँ पर आप जो वाइट टी शर्ट में देख रहे हैं ना, ये बहुत बड़े कोच है, ठीक है। इनका नाम है चिंटू सर। मतलब चिंटू भाई बहुत बड़े कोच हैं। वो सिर्फ उनका काम था एक जगह खड़े होकर के सबको देखना, वही सब उनको देख रहा था। बहुत ज़्यादा मज़ा हो रहा था। देख रहे हैं आप, एक जगह सिर्फ और सिर्फ वो खड़े हैं, निकल रहे नहीं है वहाँ से, हट रहे नहीं है, क्योंकि उनको पानी से भाई फोबिया है, उनको डर लगता है। फिर भी चिंटू सर ने उतर करके पानी में इंजॉय किया, ठीक है। फिर हम लोगों ने वहाँ पर एक दूसरे के साथ जो बॉल का गेम खेल रहे थे वो खेल करके हम लोग फ्रेश होने चल गए।
स्विमिंग करने के बाद भाई हम लोग आ गए उदयपुर सी बीच में, ठीक है। ये है चिंटू सर ज्ञान देते हुए हम लोगों को। फिर यहाँ पर सभी लोग एक साथ हम लोग सी फूड खाने के लिए बैठ गए थे, क्योंकि काफ़ी सारा फूड्स जो है वो ऑर्डर हुआ था। तो हम लोग यहाँ पर एक अपना एक टेबल लिए, कुछ पच्चीस लोगों का यहाँ पर गैदरिंग था। यहाँ पर हम लोग बैठ करके सी बीच को एंजॉय करते हुए अपना जो भी ऑर्डर किए थे फूड्स वगैरह खाए, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा जो है वो क्लाउडी वेदर था आज, और हम लोगों ने चिंटू सर के साथ आज का पूरा दिन बिताया था। ये दोनों भाई जो है ना एक साथ जो बैठे हैं, ये दोनों एकदम बेस्ट फ्रेंड्स है, मतलब जिगरी दोस्त जो होता है ना वही है दोनों। बहुत इंजॉयमेंट किए ये दोनों मिल करके एक साथ। ये था पूरा का पूरा टीम एक साथ बैठ करके काफ़ी ज़बरदस्त बातचीत हुआ और हंसी मजाक। और फिर हम लोगों ने खाना ऑर्डर किया, जो भी सी फूड्स था वो सब ऑर्डर किया। और कुछ ये सूरत हाल था कि काफ़ी कम लोग थे सी बीच में, सभी अपना इंजॉय कर रहे थे, ठीक है। वैसे नॉर्मली इतने डेज़ में पूरा बीच भरा रहता है, बट इस बार बहुत खाली था, देख सकते हैं आप लोग। फिर वहाँ से कुछ टीम मेंबर्स जो थे वो नहाने गए सी बीच में, देख सकते हैं वहाँ पर आज जितने भी लोग थे वो हमारे टीम मेंबर्स थे। और काफ़ी अच्छा वेदर था, ठीक है, बहुत सुकून था और सभी कोई इंजॉय कर रहा था। सब अपना अपना एक छोटा छोटा ग्रुप बना लिया था और सभी अपना अपना इंजॉय कर रहा था। लेबर लोग का अपना अलग ग्रुप बन गया था, हम मेरे साथ जो मेरा दोस्त गया था एक उसका अलग था, हम और दोनों एक साथ थे। फिर सब अपना अपना एज ग्रुप के साथ सब इंजॉय कर रहा था, खा रहा था, पी रहा था, इंजॉय कर रहा था, ठीक है। फिर वहाँ से हम लोग निकल गए उदयपुर बीच से। या ये जो आप लोग बोर्ड देख रहे हैं ना, इसके उस पार जो है वो उड़ीसा शुरू हो जाता है, ठीक है। मतलब ये लाइन तक के उदयपुर है और जो बोर्ड है इसके उस पार उड़ीसा शुरू हो जाएगा, ये देखें। इसके बाद हम लोग सब एक साथ गाड़ी में बैठ करके निकल गए अपने होटल रूम की तरफ, क्योंकि सभी कोई थक गए थे और हम लोगों को रेस्ट लेना था। फिर हम लोग आ गए अपने दिन का जो है वो लंच करने। ये कुछ दाल चावल आलू का भाजा जो digha का भाई सबसे ज़्यादा फेमस है, उसके बाद ये पनीर की सब्ज़ी और फ़िश, ठीक है। ये सब भाई लेने के बाद हम लोगों ने बैठ करके खाना वगैरह खाया, ठीक है। बहुत कोई तो भाई जा करके अपने रूम में सो गए थे, फिर हम लोग भी चल गए सोने। फिर शाम के वक्त हम लोग आ गए ओल्ड digha में और कॉफ़ी पीते पीते हम लोगों ने कुछ वेदर का जो है भाई फील लिया। और सामने में आप लोग देख सकते हैं वेव्स है, ठीक है। कुछ बज रहा था साढ़े सात आठ शाम का। फिर भाई वेव्स को एंजॉय करने के बाद हम लोगों ने आ गए यहाँ पर कुछ अपने घर के लिए ड्राई फ्रूट्स लेने। बहुत लोगों ने अपने घर के लिए काजू वगैरह लिया। यहाँ का काजू खाइएगा तो आप हेल्दी रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ करके काजू लेना इज़ मैंडेटरी, आप लोग ले सकते हैं और ले के ज़रूर जाएँ। वहाँ पर बहुत अच्छे रेट्स में आपको अच्छा अच्छा क्वालिटी का काजू वगैरह बहुत कुछ स्वीट्स मिल जाएगा। फिर सभी लोगों ने अपने लिए घर के लिए कुछ ना कुछ लिया ताकि घर में जा कर के दिखा सके कि भाई हाँ कुछ ना कुछ लेके आए हैं हम लोग, अकेले खाली हाथ नहीं आए, ठीक है। फिर सभी लोगों ने अपने लिए घर के लिए ले करके हम लोगों का वक्त हो गया था घर निकलने का, ठीक है। और ये था कुछ ओल्ड digha का बाज़ार, बहुत ज़्यादा रश था क्योंकि ऐसे ही मार्केट में साढ़े सात आठ बजे अगर आप लोग ओल्ड digha का आइएगा तो बहुत आप लोगों को भीड़ मिलेगा, ठीक है। बहुत लोग जो है यहाँ पर आए हुए थे, देख सकते हैं आप लोग दूर दूर में बहुत भीड़ था, ठीक है ना। फिर वहाँ से हम लोग सभी एक दूसरे के साथ मिल करके बातें कर करके फिर सामान लेकर के हम लोग निकल गए अपने वापस होटल की तरफ, ठीक है। खाना वगैरह का बहुत सारे स्टॉल्स है यहाँ पर, आप लोग आइएगा तो ज़रूर ट्राई करना। वैसे फ़िश वगैरह जो सी फूड्स होता है स्पेशली ये सब जो आप लोग देख रहे हैं, ये सब भाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आ करके सी फूड्स ना खाए आप लोग ओल्ड digha में तो भाई क्या किए, ठीक है। तो ज़रूर आप लोग ट्राई करना। वैसे हाइजीनिक का अगर हम लोग बात बोले तो भाई घूमने जब हम लोग आए तो हाइजीन भाई बहुत ज़रूरी है, इसलिए ज़रूर मेंटेन करना। फिर यहाँ से हम लोग अपने होटल में आ गए। रात का डिनर जो था भाई बहुत अच्छा था, सैलड था, रोटी था जो हम लोगों का नॉर्मल रहता है, राइस का क्वालिटी बहुत अच्छा था, ठीक है। तो वही सब नॉर्मल एज़ यूजुअल जो रात का डिनर होता है, आलू भाजा इज़ मैंडेटरी भाई, हम बोले आपको पहले भी कि digha का भाई आलू भाजा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हर खाने में, ठीक है। फिर वही गुलाब जामुन, फिर ये था डिनर छोटा मोटा हम लोग लिए। उसके बाद वैसे तो हम लोगों का ट्रिप बहुत अच्छा गुजरा, ठीक है। हम लोग सब एक साथ आए थे और पूरा का पूरा आप लोग ये देख सकते हैं मैक्सिमम खाली है। तो फिर यहाँ से हम लोग निकले, अपने रूम में आ गए भाई। रूम में आ करके हम लोग अपना पूरा बैग पैक कर लिए, क्योंकि हम लोग ज़्यादा दिन के लिए नहीं आए थे। एक दिन हम लोगों का बस यहाँ पर रहना था। ये था हम लोगों का रूम, देख सकते हैं आप लोग। फिर भाई ये रूम वगैरह में हम लोग स्टे किए, बैग वगैरह पैक किए, फिर अपना घर के लिए निकलने के लिए जो भी सामान लिए थे हम लोग वो सब अपने बैग के अंदर रख करके हम लोग चल गए सोने के लिए। नेक्स्ट मॉर्निंग सुबह अप्रॉक्स 9:30 को हम लोग उठे, उठ करके आ गए ब्रेकफास्ट करने। ब्रेकफास्ट में काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस थे, ब्रेड था वही एज़ यूजुअल जो आपको दिखाए थे हम, butter, jam, as usual poha, eggs थे, फिर आपका कॉर्नफ्लेक्स, ठीक है, वही नॉर्मल माज़ा जूस। फिर वही ब्रेकफास्ट करके हम लोग रेडी हो गए अपने घर के निकलने के लिए। वैसे तो भाई बहुत इंजॉयमेंट हुआ था, हर मोमेंट्स को हम कैप्चर नहीं कर पाए, बट जितना हुआ हम आपको दिखाए कि भाई ये ये सब हुआ। एक छोटा छोटा क्लिप्स निकाल करके आप लोगों के सामने व्लॉग्स दिखाए कि हम लोग क्या क्या किए, क्योंकि भाई कुछ हट के भी व्लॉग्स आना चाहिए। तो भाई इंशाल्लाह मैं ज़रूर कोशिश करूँगा आप लोगों को एक अच्छा अच्छा व्लॉग्स देने का। भाई जब मैं गोरू का नहीं बनाता था उससे पहले मैं नॉर्मल व्लॉगिंग ही करता था, बहुत सारे लोगों को पता होगा। फिर यहाँ से हम लोग निकल गए अपने घर के लिए। बहुत अच्छा होटल था, इंजॉयमेंट भाई बहुत ज़बरदस्त हुआ। वैसे तो भाई हर चीज़ कैप्चर नहीं हो पाया, बट जितना हुआ मैं आपको दिखा दिया। फिर आ गए हम लोग अपने वापस से बस में, बज रहा था कुछ साढ़े ग्यारह। वही इंजॉयमेंट स्लो म्यूज़िक को चलाते हुए हम लोग अपने घर के लिए निकल गए। ये था हम लोगों का होटल, काफ़ी अच्छा व्यू था।
और बहुत मज़ा आया टीम मेंबर्स के साथ मास कैटल फार्म का। तो ये था भाई छोटा मोटा व्लॉग। जानता हूँ उतना अच्छा तो नहीं बना है, बट भाई थोड़ा बहुत क्लिप्स आप लोगों को दिखा दिया। और भाई एक छोटा सा ट्रिप तो भाई बनता था, इसीलिए आप लोगों के सामने एक इंजॉयमेंट फुल व्लॉग शेयर किया। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। देखते हैं हम लोग कैटल्स का व्लॉग्स कब से शुरू करते हैं। वैसे तो कुछ टाइम के लिए ब्रेक रहेगा, बट इंशाअल्लाह हम लोग ज़रूर शुरू करेंगे अलग अलग टॉपिक्स को कवर करना, जैसे पेट्स का कैटेगरी होता है, क्योंकि ये चैनल भाई अलग अलग व्लॉग्स भी दिखाएगा, जैसे स्टड फार्म्स के हो गए, जैसे आप लोगों का फ़िश का, एक्वेरियम का, बहुत अलग अलग डिफरेंट काइंड्स ऑफ व्लॉग्स को दिखाएंगे इंशाल्लाह। तो भाई मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग में। उम्मीद आप लोगों को पसंद आया होगा team members MAAZ CATTLE FARM का एक ट्रिप के साथ। चलिए अलविदा।